हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
अवैध रूप से चलता विद्युत ट्रांसफाॅर्मर जब्त, 87 हजार की पेनल्टी लगाई। एक दिवसीय सतर्कता जांच अभियान में जिले में 110 स्थानों पर विद्युत चोरी व दुरुपयोग के मामले पकड़े, 13.28 लाख का लगाया जुर्माना। डिस्काॅम द्वारा मंगलवार को चलाए गए विशेष सतर्कता जांच अभियान में एक अवैध ट्रांसफाॅर्मर चलते हुए पाए जाने पर उसे जब्त कर 87 हजार का जुर्माना लगाया। इसके अतिरिक्त जिले में कुल 110 स्थानों पर विद्युत चोरी व दुरुपयोग के मामले पकड़े गए, जिस पर 13.28 लाख रुपए का जुर्माना लगाया गया। अधीक्षण अभियंता बाड़मेर अजय माथुर ने बताया कि 6 जुलाई को स्पेशल विजिलेंस ड्राइव चलाने के निर्देश प्राप्त हुए थे, जिसमें विशेष रूप से कृषि कनेक्शन पर पानी बेचने सहित अन्य स्थानों पर आकस्मिक सतर्कता जांच करने के निर्देश मिले थे। इन निर्देशों की पालना में जिले के 4 खंड एवं 19 उपखंड के अधिशासी अभियंता, सहायक अभियंता व कनिष्ठ अभियंताओं ने सतर्कता जांच की कार्यवाही की। इसमें 110 स्थानों पर विद्युत चोरी व दुरुपयोग के मामले पाए गए। इसमें 67 स्थानों पर विद्युत चोरी, 43 स्थानों पर दुरुपयोग के कारण कार्यवाही की गई। इसमें 67 स्थानों पर पकड़ी गई विद्युत चोरी में 8.12 लाख रुपए का जुर्माना लगाया गया, जबकि विद्युत दुरुपयोग के 43 प्रकरणों में 5.16 लाख रुपए का जुर्माना लगाया गया। माथुर ने बताया कि बिजली चोरी करने वालों के खिलाफ आगामी दिनों में भी आकस्मिक सतर्कता जांच की कार्यवाही की जाएगी। उन्होंने आमजन से बिजली तंत्र से छेड़छाड़ एवं बिजली चोरी नहीं करने का आह्वान किया। साथ ही विद्युत चोरी करते हुए पाए जाने पर सख्त कार्यवाही की जाएगी। अवैध ट्रांसफार्मर किया जब्त। माथुर ने बताया कि इस एक दिवसीय विशेष सतर्कता जांच अभियान में उपखंड सेड़वा के अधीन कनिष्ठ अभियंता हिमांशु वर्मा, अरविंद कुमार, योगेश कुमार, नरसिंह राम, हनुमान राम विश्रोही, सुनील बंशीवल की टीम द्वारा झड़पा गांव में एक 25 केवीए क्षमता का अवैध विद्युत ट्रांसफार्मर चलता पाए जाने पर उसे जब्त कर 87 हजार रुपए का जुर्माना लगाया गया। उक्त अवैध ट्रांसफार्मर उकड़ाराम पुत्र रामयल राम देवासी द्वारा 11 केवी लाइन से सीधे अंकुडीय डालकर चलाया जा रहा था। जागरूक टीवी के बाड़मेर से ठाकराराम मेघावल की रिपोर्ट।